तो दोस्तों कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और IPL का मेच नंबर पेसर ट्राजस्तान रोयल और पंजाब किंग्स के भी इसमें खेला जने वाला है तो इस मेच के लोगों कौन से गयरा प्लेयर होंगे जो बेस्ट परफुमेंस करेंगे और ड्रीम टीम में तो इस मेच के लिए कि कौन केपटन बन सकता है कौन वेस और सकता है साथ में पेच रिपोट के रहने वाली है सारी बात्य हम इस वीडियो में करने वाले है तो वीडियो को पूरा जरु देगना और अगर अब अब तेक आपने टेलिगराम चेनल जोचनल नहीं Cherno तो जोइ पहले बल्ले बाची आती है और यहाँ पर 200 बन जाए तो भी कुछ संकोच मत करना है क्योंकि 200 बन भी सकता है क्योंकि ग्राउंड बेटिंग पीच रेने वाला है और यहाँ पर बेटिंग पीच तो ही है उसके बाद यहाँ पर बोलर्स की बात करो तो यहाँ पर दोस्तों फा करें तो सबसे पिलिए यहां पर विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो संजु सेंसन दिखाई देंगे तो यहां पर यह बहुत ही स्चांदर फों में इस साल और अभी तक यह 4500 के पार रन बना चुके तो इनको आपको जुरूर टीम में लेना है क्योंकि उसके बाद यहां और जोस बैटलर अनवेलबल है क्योंकि इंग्लेंड जा चुके तो इस मेंच में नहीं खिलेंगे उसके बाद जोनी बेरिस्टों की बात करें तो यह भी बहुत शांदर खेलते हैं लेकिन इनको इस मेंच में अपने को ड्रॉप करना है क्योंकि दोस्तों यह ट्रेंट बो पर बहुत शांदर खेला था इसलिए इनको जरूर पिक करना है और यह अपनी टीम में रहने वाले और जितेश सर्मा को मैं यहां पर ड्रॉप करना हूँ जिनका फॉम बिल्कुल भी नहीं है तो सबसे पहले हम संजू सेंसें को सलेक्ट कर लेते हैं और यहां पर प्रप सि को कि अभी तक यह उससाफ से चले नहीं है इस मेंच में जरूर चलेंगे उसके बाद यहांपर सेसांग सिंह इनको जरूर लेना है क्योंकि दोस्तों पंजाब के विकेट जल्दी भी गिर सकते है क्योंकि राजस्तान की बोलिंग बहुत शांदार है इसलिए इनको जरूर क्योंकि इनकी बेटिंग आएगी तो यह अच्छा खेलेंगे उसके बाद और बात करेंगे तो यह पर आपको एक चीज ज्यान रखना टॉम के लोड केड मोर तो यह जोस पिटलर की जगह आपको खेलते हुए दिखाई देंगे और यह ओपनिंग करते हैं और यह भी वह स्च है लेकिन हम 달 ड्रोप करके चल रहें कियोंकि इसपीं इतनी शांदार नहीं खियलते हैं उसके बाद զुरूद हम यह हम निच्छे बहुत आदा हैं उसके बाद आयरा यह इनको वा ga को पर आयगे वीडियो में ऊसके बाद हम रहे तेकनों को मिल जाएंगे और यह इनका होम ग्राउंड है यह समकी रहने वाल है तो इनको जरूर टीम में रखना है और इस में अच्छा परदेशन करेंगे उसके बाद सेम करने जिनके बोलिंग यहां पर बहुत संदर करते हैं तो इनको भी टीम में जरूर रखना है तो हमार पर बिटिंग पीच भी रहने वाला इसलिए और लिविंग श्टन तो उपलब्द भी नहीं है तो हमारे ओल डूर्णर में से रियान पराग रहने वाल है और सेम करन रहने वाल है और बोलिंग सेक्षन की बात करें तो यहां पर सबसे पहले आपको युजवेंदर चल इसलिए इनको जरूर पिक करना है उसके बाद हम यहां ट्रेंट बोल को इस मेंच के लिए जरूर लेंगे लेकिन इनको बहुत सेलेक्षन परसेंडर देगना आपने 36 परसेंड लोगों नहीं ले रहा है तो इनको आपको टीम में जरूर रिलेना है और यहां पर संदीप सर करना को इस मेंच में हम ड्रोप करके चल रहे यह बहुत शांदर खिलाड़ी अगर आप एक्स्ट्रा टीम मनाते हो तो इनको केप्टन वर्ष केप्टन जरूर ट्राय करना और उसके बाद अर्षदीप सेंगे देखने को मिल जाएंगे जिनका भी सेलेक्षन परसेंड 38 पर चाहर को जो कि एक बहुत ही शांदर फों में और 19 परसेंड लोगों लेगा तो आप इनको भी ट्राय कर सकते हो और नानरी बर्गर भी रहने वाले तो इनको भी आप ट्राय कर सकते हो यह इंपेक्ट प्लेयर में आ सकते हैं तो सबसे बिले हम उज्वेंदर चाहल को सेलेक् एक जिनको 34 परसेंड लोगों ने बना रखा है और यहांपर शेगन पर रियान पराघ है सेम करन है और आपको हर्चल पठल निर नों को भी बना सकते हो और फ्रब शिंवर सिंग को भी बना सकते हो तो इस मैच के लिए मैं सबसे बेले यहांपर केप्टन तो यह सबसे बिल इसलिए मैं इनको बना रहा हूँ तो हमाई टीम कुछ इस प्रकार दिखती है तो विगट कीपर सेक्शन से हमने संजु सेम्शन को लिया है और प्रप सिम्रन सिंग को लिया तो प्रप सिम्रन सिंग बहुत ही शांदर हीटिंग करते हैं और एक राउंड ज्यादा बढ़ा नह है उसके बाद सेशांग सिंग की बेटिंग जल्दी आईगी इसलिए इनके इनके भी रन बना के चांस बहुत ज़्यादा है और टॉम के लोड केड़ में आपको बताये था कि यह पहला मेंच खेल रहे आईपेल का और यह टीटवन्टी में पहले बहुत शांदर खेलते थ है हरसल पटल है वह ट्रेंट बोल्ट है और अर्षदीप सिंग है तो हमारे जो तीन प्लेयर है इनको बहुत कम लोगों ने ले रहा है तो इनको हमको जरूर सलेक्ट करना है और यह शांदर खेलेंगे और इस मैच के लिए मैंने केप्टन यह सच्छी जैसवाल को बनाया ज जो कि अभी T20 में बहुत सांदर करके आ रहे है उसके बाद यह बहुत सांदर स्कोर कर सकते है क्योंकि इनका पहला मैच रने वाला है तो हमने वोश केप्टन ट्राई किया है तो हमारी टीम कुछ इस प्रकार रहने वाली है लेकिन दोस्तों यह हमारी फाइनल टीम नहीं है चैनल को सेस्क्राइब जरू कर देना